हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है PCMB DIGITAL GURUKUL channel में। इस वीडियो में हम class 10th worksheet 72 math को करेंगे। हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में हम जो इसी वीडियो में करेंगे। फ़र्क क्या होगा, यहाँ पे स्पर्श रेखाएं हिंदी में बोलते हैं, इंग्लिश में उसको टेंजेंट बोल देते हैं। इंग्लिश में सर्कल बोलते हैं, हिंदी में वृत्त बोलते हैं। इंग्लिश में रेडियस और हिंदी में त्रिज्या बोलते हैं। तो यहाँ पे जो है ज़्यादा फ़र्क कुछ नहीं है, सिर्फ दो तीन टर्म्स का फ़र्क है। कंस्ट्रक्शन जो है आपकी रचनाएं बिल्कुल सेम है। तो इसी वर्कशीट में हम हिंदी और इंग्लिश दोनों वर्कशीट को करेंगे। और अगर अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कीजिए ताकि जो भी वीडियो हम अपलोड करें उसकी जो है नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आपकी कोई भी वर्कशीट मिस ना हो। तो चलिए शुरू करते हैं हमारी वर्कशीट को। तो पहले हम करेंगे एग्जाम्पल वन को सोल्व, एग्जाम्पल टू को सोल्व, फिर हम क्वेश्चन आंसर्स को भी यहाँ पे सोल्व करेंगे। तो हमारे फर्स्ट एग्जाम्पल में क्या दिया गया है, तो पहले हम एग्जाम्पल वन को सोल्व करते हैं। Draw a circle of radius 6 centimeter from a point 10 centimeter away from its center. Construct the pair of tangents to the circle and measure their lengths. तो चलिए शुरू करते हैं, सोल्व करते हैं इस एग्जाम्पल को। तो हमें क्या करना है, draw a circle of 6 centimetre. तो हमें 6 सेंटीमीटर का एक सर्कल ड्रॉ करना है। तो 6 सेंटीमीटर की लेंथ की हम यहाँ पे एक रेडियस का जो सर्कल ड्रॉ करते हैं, ये 6 सेंटीमीटर हमने ले लिया और यहाँ पे हम ड्रॉ कर देते हैं एक सर्कल हमारा। तो ये हमारा सर्कल हम यहाँ पे ड्रॉ कर रहे हैं 6 सेंटीमीटर रेडियस के साथ। तब तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जो भी वर्कशीट हम अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो ये सर्कल हमारा जो है 6 सेंटीमीटर का यहाँ पे ड्रॉ हो गया है। और यहाँ पे जो हमारे ये वाला पॉइंट, ये हो गया हमारा सेंटर, ठीक है, इसको हम सेंटर मान लेते हैं ओ। उसके बाद हमें क्या दिया हुआ है, from a point 10 centimetre away from its centimetre, यानी कि एक पॉइंट है जो 10 सेंटीमीटर अवे है इसके सेंटर से। तो हम क्या करते हैं, इस पॉइंट से 10 सेंटीमीटर अवे, तो 10 सेंटीमीटर कहाँ होगा, ये रहा। इस पॉइंट को हम नाम दे देते हैं पी। तो ये हमारा जो है 10 सेंटीमीटर अवे है ये पॉइंट पी हमारे सेंटर से, ये हमने पॉइंट पी ले लिया। From its centre construct the pair of tangents to the circle. तो हमें पी से क्या करना है, इस सर्कल पे टेंजेंट बनाने हैं। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, हम मिला देते हैं ओ पी को, ओ और पी को हम यहाँ पे मिला देते हैं। अब हम क्या करेंगे, ओ पी का जो है मिड पॉइंट निकालेंगे, और कैसे निकालेंगे, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर यूज करके। तो हम क्या करेंगे, ओ पी के जो मिड है यानी लेंथ जो हाफ है उससे थोड़ा सा ज्यादा हम अपना कंपास ओपन करेंगे और यहाँ पे एक आर्क ऊपर और एक आर्क नीचे की तरफ ड्रॉ कर देंगे। इसी तरह ओ को हम पॉइंट मान के एक आर्क ऊपर की तरफ और एक आर्क नीचे की तरफ ड्रॉ कर देंगे।
और इन दोनों पॉइंट्स को हम क्या करेंगे, यहाँ पे मिला देंगे। तो ये हमारा हो जाएगा यहाँ पे परपेंडिकुलर बाइसेक्टर। ठीक है, ये हम एग्जाम्पल नंबर वन कर रहे हैं। उसके बाद इसी के बेस पे हमारे जो है क्वेश्चन है। इस पॉइंट को हमने नाम दे दिया क्यू, ये हमारा परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है ओपी का। अब हम क्या करेंगे, क्यू ओ या क्यू पी को हम मान लेंगे रेडियस, या तो क्यू ओ ले लीजिए या क्यू पी ले लीजिए, दोनों इक्वल ही हैं। और हम एक रेडियस इसको मान के यहाँ पे ड्रॉ कर देंगे सर्कल। तो यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, ड्रॉ करें सर्कल को। और अगर आप देखें कि ओपी की लेंथ थी हमारे पास टेन सेंटीमीटर, ओपी की लेंथ है हमारे पास टेन सेंटीमीटर, तो जो हम ये रेडियस ड्रॉ कर रहे हैं इसकी रेडियस कितनी होगी, हाफ होगी ओपी की, यानी कि फाइव सेंटीमीटर। और जहां पे ये फर्स्ट सर्कल को जहां कट कर रहा है, यानी कि यहाँ पे और इस पॉइंट को, अगर हम इसको नाम दे देते हैं ए और बी। अब क्या करिए, पॉइंट पी और बी को मिला दीजिए। पॉइंट पी और बी को यहाँ पे हमने क्या किया, मिला दिया। इसी तरह पॉइंट पी और ए को आप मिला दीजिए। और जो ये कंस्ट्रक्ट हुआ है पॉइंट पी ए और पी बी, यही हमारे क्या है, टेंजेंट। यहाँ पे अगर हम ओ और ए को मिला देते हैं, ओ और बी को यहाँ पे मिला देते हैं, तो यहाँ पे जो ओ पी ए और पी बी जो है ये हमारे जो है टेंजेंट हैं। ठीक है, तो पी ए और पी बी हमारे क्या होंगे, टेंजेंट। अगर हम इसकी कंस्ट्रक्शन आपकी वर्कशीट में दी हुई है वो आप वहां पे चेक कर सकते हैं। और अगर हम यहाँ पे प्रूव करना है कि हाँ प्रूव भी करना है और उनकी लेंथ भी मेजर करनी है, तो देखते हैं, मेजर करते हैं हमारी लेंथ, यहाँ पे पी और पी बी की लेंथ कितनी है। तो ये हमारी यहाँ पे लेंथ है लगभग 8.5 सेंटीमीटर। तो जो हमारी लेंथ है टेंजेंट की वो हो गई 8.5 सेंटीमीटर। अगर हम यहाँ से मेजर करें तो सेम हमारे 8.5 सेंटीमीटर लेंथ लगभग लगभग इतनी ही यहाँ से आ रही है। और हमें क्या करना था, the pair of the tangents to the circle and measure the length, length measure कर दी। और अगर प्रूव करना चाहे तो देखो, अगर हम सर्कल की बात करें, ओ पी वाले रेडियस की सर्कल की, इस वाले सर्कल की, तो यहाँ पे जो ये एंगल बन रहा है ये सर्कल के अंदर बन रहा है, और जो सर्कल के अंदर जो एंगल बनता है वो 90 डिग्री का बनता है। तो इससे ये प्रूव होता है कि ये हमारा क्या है, ये एक टेंजेंट दिया गया है। अगर हम एंगल की बात करें, अगर हम यहाँ पे देखो इसको यहाँ पे मापते तो देखो मेजर करके भी देख रहे हैं तो हमारा एंगल एग्जैक्टली 90 डिग्री का यहाँ पे बन रहा है। ये था हमारा एग्जाम्पल वन। अब हम करेंगे हमारे एग्जाम्पल नंबर टू को। कंस्ट्रक्शन इसकी आपकी वर्कशीट में दी हुई है, आपको लिखना कैसे है इसलिए यहाँ पे लिख के नहीं दिखा रहे, लेकिन जब क्वेश्चन आंसर हम करेंगे तो आपको लिख के दिखाएंगे कि एग्जैक्टली कंस्ट्रक्शन आपको कैसे करनी है। तो एग्जाम्पल टू में बोला गया है draw a pair of tangents to a circle of radius five centimetre which are inclined to each other at an angle of sixty degree. यानी कि हमें टेंजेंट ड्रॉ करने हैं और वो आपस में एंगल उनका कितना होना चाहिए, सिक्सटी डिग्री होना चाहिए। तो चलिए ड्रॉ करते हैं। तो सबसे पहले हमारा जो सर्कल है वो कितने सेंटीमीटर का है, फाइव सेंटीमीटर का है। तो चलिए एक फाइव सेंटीमीटर का सर्कल हम यहाँ पे ड्रॉ कर लेते हैं। तो हमारी जो सर्कल की लेंथ है, रेडियस है, वो है फाइव सेंटीमीटर। तो चलिए फाइव सेंटीमीटर की एक रेडियस यहाँ पे हम ड्रॉ कर देते हैं। तो फटाफट इस वीडियो को लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर दीजिए ताकि वो भी मिस ना करें और इस कंस्ट्रक्शन को वो सीख सकें। तो ये हम यहाँ पे जो एक फाइव सेंटीमीटर रेडियस वाला सर्कल ड्रॉ कर रहे हैं। तो ये हमारा सर्कल ड्रॉ गया, इसके सेंटर को हम बोल देते हैं ओ और इसकी रेडियस है फाइव सेंटीमीटर। अब हमें क्या करना है कि सिक्सटी डिग्री वाले यहाँ पे जो टेंजेंट्स जो है ड्रॉ करने हैं, तो हम क्या करेंगे, एक हम रेडियस ले लेंगे कहीं पे भी, लाइक हमने यहाँ पे ले लिया एक radius O A, O A radius हमारे पास हो गई। अब क्या करेंगे हम, ओ ए पे नाइन्टी डिग्री का हम एंगल देखेंगे, लाइक this ninety degree, और एक टेंजेंट यहाँ पे हम ड्रॉ कर देंगे। तो नाइन्टी डिग्री का एंगल लेते हुए हमारा फर्स्ट टेंजेंट हमने यहाँ पे जो है ड्रॉ कर दिया, ये हमारा हो गया नाइन्टी डिग्री। सेकंड हम क्या करेंगे, ओ ए पे हम क्या करेंगे, वन ट्वेंटी डिग्री का एंगल ड्रॉ करेंगे और एक नेक्स्ट रेडियस हम लेंगे। तो हम ले लेते हैं ओ ए पे एक सौ बीस डिग्री का एंगल हम लेंगे, वन ट्वेंटी डिग्री का एंगल लिया, वन ट्वेंटी डिग्री के एंगल पे एक और रेडियस हम यहाँ पे ड्रॉ कर देंगे। तो वन ट्वेंटी डिग्री का एंगल लेते हुए ओ ए पे हमने ओ बी रेडियस ड्रॉ कर दी। अब हम क्या करेंगे, ओ बी रेडियस पे यहाँ पे इस पॉइंट पे हम ड्रॉ करेंगे हमारा नाइन्टी डिग्री का एंगल और एक और टेंजेंट हम ड्रॉ कर देंगे। तो ये यहाँ पे नाइन्टी डिग्री होगा और इन दोनों को हम मिला देते हैं। रिटर्न अभी ये नहीं कर रहे क्योंकि आपकी वर्कशीट में ऑलरेडी ये दिया हुआ है। तो ये टेंजेंट हमने ड्रॉ कर दिया, इसको भी थोड़ा सा आगे बढ़ाते हैं हम।
तो जहां पे ये मिल रहे हैं इसको हम पॉइंट पी मान लेते हैं और जो ये एंगल बनेगा ये 60 डिग्री बनेगा। ठीक है, तो यहाँ पे जो हमारा पी ए और पी बी है वो हमारे टेंजेंट्स हैं और वो आपस में 60 डिग्री के एंगल पे है। प्रूव कैसे करेंगे, देखो प्रूव हम यहाँ पे कैसे कर सकते हैं, बहुत ही इजीली हम यहाँ पे प्रूव कर सकते हैं। अगर हम बात करें हमारे जो यहाँ पे है क्वाड्रिलेटरल ए बी सी डी, ये हमारा क्वाड्रिलेटरल है, तो इसमें क्या होगा, angle A plus angle B plus angle C plus angle D, ये हमारा कितना होगा, ये होगा हमारा 360 डिग्री, क्योंकि क्वाड्रिलेटरल्स के जो हमारे सम होते हैं एंगल्स के 360 होते हैं। एंगल ए हमारा 90 है, बी भी 90 है और यहाँ पे एंगल ओ है, एंगल ओ और पी है, डी नहीं है, ओ और P, A O B P, A O B P हमारा क्वाड्रिलेटरल है। एंगल ओ 120 डिग्री लिया था और एंगल पी हमें निकालना है 360 डिग्री यहाँ पे है। इन सबको हम ऐड करेंगे तो हमारा यहाँ पे आ जाएगा 300 degree plus angle P equal to 360 degree. Angle P equal to 360 में से 300 माइनस करेंगे तो 60 डिग्री, ये हमारा प्रूव हो गया। और अगर हम डी की सहायता से देखें तो हम प्रूव भी कर सकते हैं। देखो अगर हम यहाँ पे हमारा डी रखते हैं तो ये देखिए एग्जैक्टली 60 डिग्री हमारा यहाँ पे आ रहा है। तो ये हमारा जो है सेकंड एग्जाम्पल हो गया। अब हम करते हैं हमारे क्वेश्चन आंसर को। तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, construct a tangent to a circle of radius 4 centimetre from a point on the concentric circle of radius 6 centimetre. अगर हम इसको रफ आइडिया ले तो हमें क्या ड्रॉ करना है, हम ड्रॉ करके दिखा देते हैं। हमें क्या करना है कि पहले एक सर्कल ड्रॉ करना है जो कितना हो, 4 सेंटीमीटर का हो। तो ये 4 सेंटीमीटर का हमने सर्कल ड्रॉ कर दिया। एक और सर्कल है जिसकी रेडियस 6 सेंटीमीटर कोसेंट्रिक, यानी कि इसी को हमने सेंटर मार्क मान के एक 6 सेंटीमीटर का एक और सर्कल यहाँ पे ड्रॉ कर दिया। और हमें क्या करना है कि 6 सेंटीमीटर के सर्कल से किसी भी एक पॉइंट से हमें टेंजेंट ड्रॉ करनी है जो इनर सर्कल है उस पे। तो हमें कुछ ऐसे जो है टेंजेंट यहाँ पे ड्रॉ करने हैं और ये जो टेंजेंट है इसकी लेंथ भी वेरीफाई करनी है, मेजर करनी है। तो चलिए ड्रॉ करते हैं हम। तो सबसे पहले हम एक सर्कल ड्रॉ करते हैं जिसकी रेडियस है 4 सेंटीमीटर। तो चलिए ड्रॉ करते हैं 4 सेंटीमीटर रेडियस का एक सर्कल। तो हम 4 सेंटीमीटर यहाँ पे मेजर कर लेते हैं। तो ये हमारा हो गया 4 सेंटीमीटर। और इसके हम साथ ही साथ आपको कंस्ट्रक्शन भी लिखवाएंगे। तो ये हमारा पॉइंट यहाँ पे हम सेंटर ले लेते हैं। इस पॉइंट को सेंटर मानते हुए हम एक 4 सेंटीमीटर का यहाँ पे सर्कल को ड्रॉ कर देंगे।
ठीक है, तो हम 4 सेंटीमीटर के सर्कल को ड्रॉ कर रहे हैं। तब तक आप भी अपनी नोटबुक में यहाँ पे ड्रॉ कर लीजिए फटाफट। तो ये हमने 4 सेंटीमीटर वाला एक सर्कल ड्रॉ कर लिया है। फिर से इसी पॉइंट को हम सेंटर मान के एक 6 सेंटीमीटर का सर्कल यहाँ पे ड्रॉ करेंगे। तो यहाँ पे हमने एक 4 सेंटीमीटर और एक 6 सेंटीमीटर वाली रेडियस के दो जो है सर्कल यहाँ पे ड्रॉ कर लिए हैं। उसके बाद हम क्या करेंगे, हमें कोई भी पॉइंट ले लेंगे हमारा, अगर इस सेंटर को हम मान लेते हैं ओ, एक कोई भी पॉइंट ले लेंगे हम बाहर वाले सर्कल पे लाइक पी, जहां से हमें टेंजेंट ड्रॉ करने हैं। तो हम क्या करेंगे, इन दोनों पॉइंट्स को देते हैं मिला, ओपी को हमने दिया मिला। अब हम क्या करेंगे, इसका ओपी का निकालेंगे परपेंडिकुलर बाइसेक्टर। तो चलिए हम क्या करेंगे, हमारे प्रकार को हमारे जो मेजर करेंगे यहाँ पे परपेंडिकुलर बाइसेक्टर निकालने की कोशिश करते हैं। इसके लिए हमें परपेंडिकुलर बाइसेक्टर के लिए क्या करना है, हाफ लेंथ से थोड़ा सा ज्यादा हमारा प्रकार को हमारा ओपन करना है कंपास को, और आर्क हम यहाँ पे ड्रॉ कर देनी है। अब जो ये आर्क हमने ड्रॉ की है इनको हम मिला देते हैं, और जो ये हमारा मिला है ये होगा हमारा ओपी का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर, यानी ओपी का मिड पॉइंट। ठीक है, ये ओपी का मिड पॉइंट होगा। अगर आप चाहो तो वैसे भी निकाल सकते थे। ओपी हमारा दिया हुआ 6 सेंटीमीटर, तो थ्री थर्ड पे यानी कि 3 सेंटीमीटर पे हमारा जो है मिड सेंटर होगा। इसको हम बोल देते हैं क्यू। ये हमारा मिड सेंटर आ गया। अब हम क्या करेंगे, इस क्यू से हमारा सर्कल ड्रॉ करेंगे। क्यू ओ को हम मान लेंगे रेडियस और यहाँ पे सर्कल ड्रॉ कर देंगे। तो क्यू ओ को रेडियस मान के हम ड्रॉ कर देंगे हमारा सर्कल। तो क्यू ओ कह लो या क्यू पी कह लो, इन दोनों को मान के हमने यहाँ पे हमारा जो है सर्कल ड्रॉ कर दिया। अब जो ये हमारा सर्कल ड्रॉ हुआ है, जो इनर सर्कल को जहां पे कट कर रहा है इन दो पॉइंट पे, इनको हमने बोल दिया ए और बी। अब हम क्या करेंगे, पी ए और पी बी को देंगे मिला। पी ए और पी बी को हमने क्या कर दिया, यहाँ पे मिला देंगे पी ए और पी बी को। और यही पी ए और पी बी हमारे क्या होंगे, होंगे ये टेंजेंट। तो पी ए और पी बी हमारे जो है टेंजेंट। इनको मेजर कर लेते हैं, हमारी लेंथ कितनी आ रही है यहाँ पे। तो अगर हम इसको मेजर करें यहाँ पे तो हमारी 4.5 से थोड़ी सी ज्यादा यहाँ पे लेंथ आ रही है। तो 4.7 समथिंग यहाँ पे अप्रोक्सीमेटली हमारी जो है वैल्यू आ रही है। अब इसको हम कैलकुलेट करते हैं हमारे जो है मेथड से, न्यूमेरिकल मेथड से। तो कैसे करेंगे, हम क्या करते हैं, ओ बी को मिला देते हैं और ओ ए को भी मिला देते हैं, क्योंकि ये टेंजेंट है तो यहाँ पे 90 डिग्री का एंगल बनेगा।
तो यहाँ पे ओ बी, अगर हम इसकी बात करें इधर, ओ बी इक्वल टू किसकी है, 4 सेंटीमीटर। ये है हमारी inner circle radius, inner circle radius, ठीक है। और हमारा अगर हम बात करें तो ये तो हमारा हो गया, ये 90 डिग्री। ओ पी कितनी है हमारी, ये है हमारी 6 centimetre outer circle radius, outer circle radius, ठीक है। इन ट्रायंगल ओ बी पी, हम ट्रायंगल ओ बी पी की अगर बात करें तो हमारा जो है ओ पी का स्क्वायर, अगर हम पाइथागोरस थ्योरम यूज करें, ओ पी का स्क्वायर किसके बराबर होगा, ओ बी का स्क्वायर प्लस पी बी का स्क्वायर। ओ पी हमारा 6 है तो 6 का स्क्वायर, ओ बी हमारा 4 सेंटीमीटर है तो 4 का square plus P B square. 6 का स्क्वायर हमारे पास हो जाएगा 36 इक्वल टू 4 का square 16 plus P B square. 36 इस तरफ आके सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, ये बचेगा 20, 20 is equal to P B square, दोनों तरफ हम कर देंगे अंडर द रूट, ठीक है। और अगर हम 20 का यहाँ पे निकालें स्क्वायर रूट तो हमारा कितना आता है यहाँ पे, तो 20 का स्क्वायर रूट हमारे पास होता है 4.47। और जब हमने यहाँ पे हमारा मेजर किया जब लेंथ को, तो हमारा क्या आया था, तो हमारा पीबी की जब लेंथ हमने मेजर की तो ये भी हमारा लगभग 4.47 ही आया था, 4.47। तो इससे हमारा प्रूव हो गया कि ये हमारा एक टेंजेंट है। अब हम करते हैं सेकंड क्वेश्चन को। Draw a circle of 3 centimeter, take 2 points P and Q on one of its ended diameter, each at a distance of 7 centimeter from its center. यानी एक 3 सेंटीमीटर का सर्कल हमें यहाँ पे बनाना है, वृत्त बनाना है। उसके बाद हमें डायमीटर को एक्सटेंड कर देना है और उस डायमीटर पे 2 पॉइंट पी और क्यू हमें ड्रॉ करने हैं जो हमारे जो है सेंटर से 7 सेंटीमीटर दूर होंगे। और फिर पी और क्यू से हमें टेंजेंट ड्रॉ करने हैं। तो चलिए ड्रॉ करते हैं। तो सबसे पहले हमें ड्रॉ करना है 3 सेंटीमीटर का एक सर्कल। तो चलिए फटाफट 3 सेंटीमीटर का हम मेजरमेंट लेते हैं और एक सर्कल ड्रॉ कर देते हैं। ये हमने 3 सेंटीमीटर यहाँ पे ले ली हमारी जो है रेडियस और ड्रॉ करते हैं सर्कल। तो ये हमारा 3 सेंटीमीटर का जो सर्कल ड्रॉ हो गया जिसका सेंटर हमारे पास है ओ। उसके बाद हमें डायमीटर पे 2 पॉइंट लेने हैं जो सेंटर से 7 सेंटीमीटर दूर हो। तो हमें यहाँ पे डायमीटर ड्रॉ कर देते हैं हमारा, और 2 पॉइंट लेने हैं जो सेंटर से 7 सेंटीमीटर दूर हो। तो एक पॉइंट हम राइट साइड ले लेते हैं इधर, ये हो गया पॉइंट पी। एक पॉइंट हम यहाँ ले लेते हैं जो 7 सेंटीमीटर दूर हो हमारा, ये हो गया क्यू। सेंटर से ये दोनों जो है हमारे दूर हैं कितने, सेवन सेंटीमीटर। अब हम क्या करेंगे, सेवन सेवन सेंटीमीटर है तो हम इनका लेंगे मिड पॉइंट और सर्कल ड्रॉ करेंगे। या तो आप जो हमारे स्केल से मेजर कर सकते हैं क्योंकि हमें पता है सेवन सेंटीमीटर है, या फिर आप परपेंडिकुलर बाइसेक्टर निकाल के भी मिड पॉइंट ले सकते हैं। तो हम डायरेक्ट मिड पॉइंट ले लेते हैं। यहाँ पे हमारा सेवन है, इसका थ्री पॉइंट फाइव हमारा मिड पॉइंट होगा। तो इस वाले ओ पी का हमारा मिड पॉइंट यहाँ पे आ गया, जिसको हम कुछ भी नाम देते लाइक ए नाम दे देते हैं। और ओ क्यू का हमारा मिड पॉइंट इधर आ गया, थ्री पॉइंट फाइव अगर बात करें तो यहाँ पे आएगा। इसको हमने नाम दे दिया बी। तो 3.5 सेंटीमीटर 3.5 सेंटीमीटर दोनों तरफ हमारा यहाँ पे बच गया है। तो अगर हम बात करें यहाँ पे है हमारा ये सेवन सेंटीमीटर, 3.5 थोड़ा सा यहाँ पे आएगा ये वाला। और अब मिड, इन दोनों मिड पॉइंट को मान के एक तो ओ ए को हम रेडियस मानेंगे, त्रिज्या मानेंगे और सर्कल ड्रॉ कर देंगे। ठीक है, यहाँ पे हम सर्कल ड्रॉ कर देते हैं। ये हमने सर्कल ड्रॉ कर दिया। अगर वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक कीजिए फटाफट। अगर कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिए। कंस्ट्रक्शन आपको बिल्कुल वैसे लिख रही है जैसे हम करते जा रहे हैं, लाइक कि तीन सेंटीमीटर का हमने एक डायग्राम लिया, वृत्त लिया, उसके बाद हमने ओ दो दो हमने जो है डायमीटर पे हमने पॉइंट लिए, फिर हमने मिड पॉइंट लिया, फिर सर्कल ड्रॉ किया। तो कंस्ट्रक्शन हमारी सेम रहेगी। तो हमने यहाँ पे जो है दो सर्कल यहाँ पे ड्रॉ कर दिए। ठीक है, तो जहां पे ये पॉइंट हमारे कट कर रहे हैं इनर सर्कल को, यानी जो हमारा ओरिजिनल सर्कल था, यहाँ पे और यहाँ पे और यहाँ और यहाँ, तो इन पे हम ड्रॉ कर देते हैं हमारे टेंजेंट। एक हमारा इस पॉइंट से, एक हमारा इस पॉइंट से, यहाँ पे ओ ए वाला जो पॉइंट था, एक यहाँ पे। तो ये हमारे चार टेंजेंट यहाँ पे ड्रॉ हो जाएंगे और यही हमें करने थे ड्रॉ टेंजेंट। ठीक है, तो हमारे यहाँ पे अगर नाम दें इनको सी, डी, ई और एफ, तो हमारे टेंजेंट हो जाएंगे क्यू सी, क्यू डी और पी ई, पी एफ हमारे क्या हो जाएंगे, टेंजेंट्स हो जाएंगे। और यही हमें करना था। तो ये थे हमारी 10th की वर्कशीट। आई होप आपको अच्छी लगी होगी। अगर हाँ तो वीडियो को लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching the video.